Coconut oil जो है वेट गेन के लिए भी हेल्प करता है। जी, iron, vitamin C, vitamin E, vitamin A, जो कि एक हेल्दी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करता है। Hello guys, welcome back to our channel Deepika mom corner. हमेशा ये कहा जाता है कि coconut oil से बच्चे का मसाज करना चाहिए, तो क्यों करना चाहिए? इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो में है। वीडियो पूरा ज़रूर से देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। के बारे में जानेंगे तो हम उसे बहुत अच्छे से यूज़ करने की कोशिश करेंगे। तो आइए जानते हैं coconut oil ही क्यों मसाज करना चाहिए और इसके कितने सारे बेनिफिट्स है वैसे तो, बट मैं टेन इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स के बारे में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो में बने रहना। पहला बेनिफिट है कि कोकोनट एज अ सनस्क्रीन का काम करता है। जी हाँ, बच्चों की स्किन भी बहुत नाजुक होती है, तो जो यूवी रेज रहती है, जो सन रेज होती है, वो बच्चों की स्किन को अफेक्ट करती है। तो यदि हम coconut oil से बच्चे का मसाज करते हैं तो ये रेज से बचने में इसकी स्किन को हेल्प मिलती है। कोकोनट बहुत हद तक ये हेल्प करता है और ये रिसर्च में प्रूव हो चुका है। ओके, सेकेंड बेनिफिट, ये एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। ओके, इसका मतलब जितने भी इन्फेक्शंस होते हैं बच्चे को, स्किन इन्फेक्शंस होते हैं, उनको बचाने के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। Coconut oil से मसाज करने के बाद स्किन बिल्कुल भी ड्राई नहीं रहती है, उसे बहुत अच्छा मॉइस्चर मिलता है। तो हमें यही तो चाहिए कि बच्चे की स्किन ड्राई ना हो और उसका स्किन जो बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज हो। तो coconut oil में यही सारी खूबियाँ होती हैं। जो छोटे-छोटे दाने होते हैं जिन्हें हम Baby एक्ने कहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत सूटेबल होता है coconut oil. कोई क्रीम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर से महंगे महंगे क्रीम लिख कर देंगे, ये लगाओ वो लगाओ वो लगाओ, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको coconut oil जस्ट बच्चे को लगाना है। एक से दो दिन में अगर उसे सूट हो रहा है तो उसके सारे दाने और सारे रैशेस यूँ गायब हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। जो बच्चे में ब्लड सर्कुलेशन की ज़रूरत है उनके स्किन में, तो वो ये प्रोवाइड करता है। जैसे ही हम बच्चे को जब स्किन में ये अप्लाई करते हैं तो उसका ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज़ होता है, जिससे कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिलता है और ये बच्चे के स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। Coconut oil में होता है iron, vitamin C, vitamin E, vitamin A, जो कि एक हेल्दी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग करता है, जो कि हमें चाहिए। एज अ पेरेंट हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे के बोन्स स्ट्रॉन्ग हो, उसके हाथ पर स्ट्रॉन्ग हो, ताकि जो उसके माइलस्टोन्स हैं ना वो अच्छे से अचीव कर पाए। तो इसीलिए ये भी इसका एक बेनिफिट है। एक और फ़ायदा है इसका, क्या मालूम है, ये Diaper rash में भी हेल्प करता है। अक्सर सुनने को मिलता है कि Diaper rash हो जाते हैं बच्चों को, तो उसके लिए आप इसे अप्लाई कीजिए जब डायपर पहनाते हैं उसके पहले ही।
स्किन ड्राई होनी चाहिए, गीली नहीं होनी चाहिए, ठीक है। स्किन ड्राई कर लीजिए, उसके बाद आप coconut oil लगाकर अगर डायपर पहनाएंगे तो बच्चे को कभी भी रैशेस नहीं आएंगे। मैंने आज तक अपने बच्चे को कोई क्रीम अप्लाई नहीं करी, जस्ट मैं क्या करती थी, डायपर पहनाती थी और उसके पहले बच्चे को coconut oil लगा देती थी, कभी उसको रैशेस नहीं आए। तो I hope आपको भी ये हेल्प करेगा, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और, अ, कई रिसर्च में भी पाया गया है कि coconut oil जो है वेट गेन के लिए भी हेल्प करता है, क्योंकि, अ, जब हम Baby का मसाज करते हैं तो एक हेल्दी स्किन उसको मिलती है, उसके सारे न्यूट्रिशन मिलते हैं एक स्किन को, एक Baby को, तो जिससे कि उसके वेट गेन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है यार। coconut oil में होता है लॉरिक एसिड, जो कि मैंने बहुत सारे रिसर्च करी है इस चीज़ के लिए, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो हाँ, हम बात कर रहे थे लॉरिक एसिड के बारे में, जो है Baby, अ, जो हेयर होते हैं उसके लिए भी coconut oil बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसमें लॉरिक एसिड पाया जाता है जो कि बालों को डैमेज करने से प्रोटेक्ट करता है। तो कितनी अच्छी बात है कि हम बालों के लिए और स्किन के लिए एक ही ऑयल यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ coconut oil डैंड्रफ के लिए भी अच्छा होता है। अगर छोटे बच्चे उनको डैंड्रफ हो रहा है तो आप ज़रूर से coconut oil यूज़ कीजिए। coconut oil में एंटी माइक्रोबियल और एंटी फंगल गुण होते हैं जो कि फंगल इन्फेक्शन को, अ, होने से रोकते हैं। कई बार ऐसा होता है बच्चे को फंगल इन्फेक्शन होने के भी चांसेस रहते हैं। हमारा ज़्यादातर जो टाइम है इसी में चला जाता है कि हम उसे इन्फेक्शन से कैसे बचाएं, कैसे बचाएं। तो coconut oil का यूज़ करेंगे तो ये सारी चीज़ों से आप बिल्कुल फ्री हो जाएंगे। सो, इतने सारे बेनिफिट्स जानने के बाद I hope आपको अच्छा लगा होगा। यदि आप पहले से coconut oil यूज़ कर रहे हैं तो आप हैप्पी हो जाएंगे कि देखो भाई मैंने कितना अच्छा ऑयल यूज़ करा है अपने Baby के लिए। और अगर आप कोई और ऑयल यूज़ करते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ताकि मेरी भी थोड़ी नॉलेज बढ़े और मैं भी जान सकूँ कि, अ, baby massage के लिए कौन सा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। आप ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आप अपने बच्चे का मसाज कौन से ऑयल से करते हैं और क्या आपने कभी coconut oil यूज़ किया है। अगर नहीं किया है तो ज़रूर से यूज़ करना और मुझे बताना, क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। मेरे लिए तो ये best oil for baby massage है। सो I hope आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए आगे लेकर आते रहूँगी, बट एक शर्त पर। शर्त ये है कि चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, बिल्कुल भी नहीं भूलना सब्सक्राइब करने के लिए। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, be healthy, be happy.
Boy, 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 yeah,